देश भ्रह्मन पर पैदली निकले अमीत 158 दिनों में की पार्च राज्यों की यात्रा जहारखन के धनवाद निवासी आमीत पैदली देश भ्रह्मन पर निकल चुके है वो आज सुपॉल पहुचे जहां उन्होंने बताए कि वे 180 दिनों से देश विविन राज्यों में पैदल यात्रा पर है 7 अक्टोबर को उन्होंने यहां यात्रा 36 गड़ से सुरुकी जिसमें 36 गड़, उडिशा, पसिम बंगाल, जारखंड, बिहार घूम चुके हैं वे अज सुपॉल पहुचे तो लोगों ने उनका स्वागत किया और थंड़ा पिलाए ताकि भीशन गर्मी से थोड़ी राहत मिल सकें उन्होंने कहा कि वे अब आसाम जा रहे हैं इसी तरह वे पैदली पूरे देश का प्रहमन करेंगे कहा कि उनका उदेश्य देश भर में घूम घूम कर वहां के कल्चर, वहां के फूड और वहां के लैंगविज आदी को जानना है साथ ही पैदल चलने से सारीरिक फिटनेस भी बनी रहेगी दूसरी चीज़ है कि मैं पाइक से भी ट्रैवल कर सकता हूं या फिर कार से तो वाइं ट्रैवलिंग ऑन पूर्ट का रिजन यह है कि लाइक में लोगों में एक सोचल मैसेज देता हूं और अगर मैं पूरा भारत पैदल खूम सकता हूं तो आप लोग के छोटी-छोटी दूद लाना अंडा लाना उसके लिए आप पैदल चले हैं साइकल करें ताकि आप मदर अर्थ को थोड़ा सा पंट्रुशन दे और पे फिजूल कार्वन प्रोड्यूस ना करें जिसे करण आपका भी सेहत अच्छा रहेगा और मदर अर्थ का आपका यही कारण है कि इतना अब लोग फैदल चले वो सेहत मन रहे हैं एक्जाक्टी कि मेजर इसूस होता है पॉलिशन का इक इंडस्ट्री और दुसरा होता है वेकल्स को अपना कमांड कर सकते हैं क्योंकि फिजूल ना हो चला के बल्कि पैदल चले अगर आप देखती हो कि सहर में ज्यादा गाड़ अब मैं आसाम के लिए बढ़ रहा हूं और अभी मैं सब्सक्राइब नहीं हुआ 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 है चले अगर देखिए आउच को बोली है कुछ देख रहे हैं कि अमीर जी को खंडा पिला रहे हैं क्या खारण है मैंने इनको देखा कि मुझे परने लगा कि ये साइकल जो है पैडल वाला साइकल से ये मलब तूर कर रहे हैं इंडिया बर्मन जो भी कर रहे हैं मैंने पास में जाके देखा तो ये खीचने वाला वो बनाए हुए है तो पैडल वो खीच के वो बर्मन कर रहे हैं मुझे आंखों तेकी मल विश्वास नहीं हो रहा कि मतलब ये ऐसा कर सकते हैं इस दुनिया में इंडिया में है ऐसा इंसान है सुपोल से समवाद दादा एम दी नाजिर आलम की रिपोर्ट है